आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे केस की बात करेंगे, मैं इंपॉर्टेंट केसेस की बात करूंगा, वो केसेस जिन्होंने भारत को हिला के रख दिया। आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताइए कि आप कौन से केसेस सुनना चाह रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे nithari case की, 2006 noida serial murders, जो बच्चों के मर्डर्स हुए थे। nithari जो कि गांव है दिल्ली के, अ, नोएडा के बगल में, मतलब नोएडा में ही है, एक छोटा सा गांव पड़ता है। तो वहां पे जो इनकी कोठी है डी फाइव, ये कहानी आपका दिल दहला देगी। एक नरभक्षी, वो इंसान जो बच्चों को मार के खाता था। यकीन मानिए कि जब मैं रिसर्च कर रहा था और एक बहुत बढ़िया रिपोर्टर है क्राइम तक के शम्स ताहिर खान, जब मैं उनका सुन रहा था तो वो भी ये बता रहे थे कि भाई जब पुलिस वाले थे, जब पुलिस वालों ने इसकी कहानी सुनी कि इसने कैसे मारा, तो चार पुलिस वाले जो है वो इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, दो आके बाहर उल्टी कर दिए, तीसरा बोलता है मैं इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाऊंगा। इतना खतरनाक। मोनिंदर सिंह पडनेर और सुरेंद्र कोहली। मोनिंदर सिंह पडनेर की कोठी थी, जो कि बहुत ही अमीर इंसान था, काफी अमीर बिजनेसमैन, लेकिन अय्याश एक नंबर का। वो अभी जेल से बाहर है, जमानत पे बाहर है। और जो मेन आरोपी है सुरेंद्र सिंह कोहली, 1970 में जिसका जन्म हुआ, उत्तराखंड के अल्मोड़ा में, नोएडा में रहता था, नौकर था, और उसी ने ये सब कांड किया और उसी ने ही बच्चों को मार के खाया। सारे केसेस में उसको सजा हो गई है, उसको फांसी की सजा हुई है, लेकिन अभी तक उसको फांसी हुई नहीं। ये हिसाब किताब रहा है। 20 से ज्यादा बच्चों को मार के खाया था इन्होंने। हम बात करेंगे दोस्तों nithari case की। 2006 में यह मामला आया और जब यह मामला आया तो पूरा देश हिल गया। इतना ज्यादा गुस्सा। अगर जब भी सुरेंद्र कोहली, दोस्तों मैं तो, मुझे याद है कि मैं उस समय I guess eighth या नाइन्थ में था, तो इतना ज्यादा ये लैमलाइट में मामला आया था। जब भी सुरेंद्र कोहली और nithari को लेके जाते थे, अरे, अ, सुरेंद्र कोहली और, अ, पडनेर को लेके जाते थे, तो बहुत छुपा के लेके जाते थे, क्योंकि पता था कि अगर पब्लिक के हाथ लग गए तो वहीं मार देंगे इसे। ये हिसाब किताब था और ये 2 सालों तक चला है। आपको बता दूं कि 2005 से 2006 तक लगातार 2 से 3 सालों तक इसने बच्चों को मारा और खाया। एक नरभक्षी, एक आदमखोर। कोठी थी D five sector 31 noida. Nithari गांव है उत्तर प्रदेश में, नोएडा के ही बगल में। इधर साइड राइट साइड देखेंगे तो काफी अच्छी खासी बस्ती है, लेफ्ट साइड में काफी गरीब लोग रहते हैं। तो, अ, ये सारी चीजें हैं।
बात करते हैं दोस्तों अब इस कहानी की और सुरेंद्र कोहली के ऊपर, इसी इंसान के ऊपर यह आरोप है। ये वो नाला है जहां पे सारी लाशें जो हैं वो बरामद हुई थी। तो अब हम केस की बात करेंगे। अब इससे पहले हम आगे बढ़े, आपको बता दूं कि हमारी नवरात्रि सेल शुरू हो गई है। सारे कोर्सेज जितने भी हमने कोर्सेज लॉन्च किए सब पे एक्स्ट्रा 25% ऑफ है, तो आप इस सेल का जरूर फायदा उठाएं। तो ये कहानी शुरू होती है 2003 से। देखिए, sector 31 of the Nithari village, वहां पे कोठी है डी फाइव, बहुत बड़ी कोठी है। अभी आप जाएंगे तो ऐसा लगता है भूत लौट रहे हैं, क्योंकि अब तो पूरा जंगल हो गया है सब कुछ। तो वहां पे ये सब कांड हुआ था। पडनेर जो है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन मोनिंदर सिंह पडनेर, वो यहां पे आता जाता था, रहता नहीं था, आता जाता था। अब आपको पता ही है कि जो अमीर लोग होते हैं वो क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए उन्होंने कहीं बंगला खरीद लिया, अब उसकी देख रेख के लिए भी तो नौकर की जरूरत होगी ना, तो नौकर रख देते हैं। अब वो बाहर, नौकर अपना कार्य कर रहा है जो करना है उसे। तो आता जाता था, लेकिन क्यों आता था? सिर्फ अय्याशी करने। पडनेर ने खुद को कबूला है, टेस्टिमनी में इसने बताया है कि देखो मैंने मेरा इस मुझे मैंने कभी किसी जो बच्चा था उसका शोषण नहीं किया, ना ही उसको खाया। मैं सिर्फ यहां पे आता था अय्याशी करने, लड़कियां लड़कियां सप्लाई होती थी इसे, दलालों के कॉन्टैक्ट थे, उनको फोन करता था, वो लड़कियां भेज देते थे, मैं खुश, ये हिसाब किताब। अब ये सब चलता रहा, काफी वक्त से चल रहा था, काफी समय से चल रहा था। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि जब पंढेर यहां पे आया, अपनी कोठी में आया, तो दलाल ने उसको लड़की नहीं बेची। अब इन सब चीजों की आदत पड़ गई, अब बड़ा बेचैन। तो इसने अपने नौकर सुरेंद्र कोहली से बोला, सुरेंद्र कोहली से बोला कि यार कुछ करो और कहीं से इंतजाम करो। तो सुरेंद्र कोहली ने फिर लड़की का इंतजाम कराया। अब सुरेंद्र कोहली जो था, ये जो पंढेर करता था वो देखता था, कमरे में जो भी हो रहा है वो बाहर से देखता था, छोटा सा एक होल टाइप का था, वहां से देखा करता था। तो अब क्या हुआ कि ये सब चीजें हो गई। उसके बाद जब वो लड़की वापस गई तो सुरेंद्र कोहली ने बोला कि मेरे साथ भी तुम संबंध बनाओ। तो उस लड़की ने काफी कुछ बोल दिया सुरेंद्र कोहली को, कह रहे तुम तो नामर्द हो, तुमसे क्या ये। तो गुस्से में क्या किया सुरेंद्र कोहली ने, उसको मार दिया उस औरत को। और उसके बाद उसको मार के, भाई मार दिया, गला घोट के मार दिया। अब उसको मार के जब घर लेके आया तो उसने बाकायदा उसको काटा, ठीक है, और जो बीच का हिस्सा होता है उसको कुकर में बना के खाया।
ये ये पहला मर्डर था, ये पहला ऐसा इंस्टेंस है सुरेंद्र कोहली, और इसके मालिक को कुछ भी नहीं पता कि ऐसा हो भी रहा है। अब इसकी आदत लग गई। 2003 के बाद से अब ये सिलसिला शुरू होने लगा। फिर छोटी छोटी बच्ची, क्योंकि बगल वाला एरिया जो है वो आ, काफी गरीब वहां पे लोग रहते हैं। आठ साल की बच्ची को उसने बहलाया, एक आठ साल के बच्चे को बोला कि बेटा टॉफी लो। अब वो छोटी सी बच्ची, उसने वो वही यही कहते हैं ना कि स्ट्रेंजर से बात नहीं करनी चाहिए, इसीलिए नहीं करनी चाहिए। तो अब वो बच्ची जो है वो बहकावे में आ गई और उसके बाद फिर उसको भी घर ले गया, उसको भी मारा, सेम चीज, उसको भी काटा और बीच का हिस्सा खा गया कुकर में बना के। और बाकी क्या करता था, जो सर, पैर और जो हाथ था, क्योंकि वो किसी काम का तो है नहीं, वो पॉलिथीन में भर के पीछे नाला था, ये कोठी के पीछे नाला बहता था, वहां फेंक देता था। तो ऐसे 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 ये दो तीन साल तक चलता रहा। अब प्रॉब्लम ये हुई कि ये तो चलो ये तो छोटे बच्चे हैं, लेकिन अब चौदह साल की एक लड़की थी रिम्पा हलदार, वो आठ फरवरी 2005 में मिस। अब दिक्कत ये हुई कि भाई, क्योंकि इसकी जो हिम्मत है ना वो बढ़ती जा रही थी, क्योंकि ना ही कोई रिपोर्ट। अब देखिए गरीब लोग हैं, ये लोग जाते थे पुलिस में रिपोर्ट लिखवाने, पुलिस रिपोर्ट नहीं लिखती थी कि अरे यार गया होगा, तुम्हारे बच्चे यहीं कहीं गए होंगे भी वापस आ जाएंगे, तो रिपोर्ट ही नहीं लिखते थे पुलिस वाले। कई बार उन पर प्रेशर बनाया जाता था लेकिन रिपोर्ट नहीं लिखते थे। चौदह साल की बच्ची जब ये गायब हुई रिम्पा हलदार, तो इनके पेरेंट्स ने काफी अटेम्प्ट किए कि भाई रिपोर्ट तो लिख दो, मेरी बेटी गायब हो गई है। और वही चीज देखिए, सब में कॉमन बात क्या होती थी कि ये डी फाइव, ये जो कोठी थी, यहां पे बच्चे खेलते थे, उसके बाद यहीं से ही गायब हो जाते थे। तो ये जो कोठी थी, कई पेरेंट्स ने बोला भी कि भाई इस कोठी में आप छानबीन करो, लेकिन होता क्या था कि जो पडनेर था वो बहुत अमीर भाई बिजनेसमैन के तो कॉन्टैक्ट्स होते ही हैं, तो कई बार वही पुलिस को, या ऐसा मतलब पुलिस ज्यादा इन्वेस्टिगेट नहीं करती थी कि अरे छोड़ो। चौदह साल की बच्ची जो रिम्पा हलदार गायब हुई, तब यहां पे पहला अटेम्प्ट हुआ और तब पेरेंट्स ने दबाव बनाया, इनके रिम्पा हलदार के पेरेंट्स ने पुलिस पे कि भाई केस रजिस्टर करना पड़ेगा, लेकिन तब भी कुछ नहीं हुआ। लेकिन लेकिन ये जो लड़की थी दो हज़ार छह में इस केस ने, इस इस इंसिडेंट ने पूरे केस को खोल के रख दिया। पायल नाम की एक सोलह साल की लड़की कोठी डी फाइव पे रुकी रिक्शे वाले के साथ, पैसे देने थे रिक्शे वाले को, तो उसने बोला कि आप रुकिए मैं लेके आ रही हूं। उसके बाद कोठी के बीच से वो रास्ता जाता था, वो जब कोठी के अंदर गई तो वापस ही नहीं आई। रिक्शे वाले ने काफी वेट किया, उसके बाद वापस चला गया। अब जब इनके पिताजी नंदलाल को पता चला कि भाई मेरी बेटी मिसिंग है, तो इसने अगेन पुलिस में गई है। अब पुलिस ने फिर रिपोर्ट लिखने से मना कर दिया, लेकिन नंदलाल ने इस बार एक लॉयर किया, बोला कि नहीं मुझे मेरी बेटी चाहिए, ये डी फाइव के बाहर से गायब हो गई और ऐसे बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, बच्चे गायब हो रहे हैं, आप लोग लिखते क्यों नहीं। तो तब भी पुलिस ने केस रजिस्टर नहीं किया, लेकिन फिर ये कोर्ट चले गए और कोर्ट ने फिर ये ऑर्डर दिया कि आप केस रजिस्टर करें। तो नंदलाल की कंप्लेंट पे फिर एफआईआर हुई और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई। अब जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो भाई पहले खोज खबर की गई कि भाई कहां है, क्या है। पीछे नाला बहता था, तो नाले से ढेर सारी पॉलिथीन्स बरामद हुई। इन पॉलिथीन्स में बच्चों के अंग थे, उनकी सर, उनके पैर, उनके हाथ, बीच का हिस्सा गायब। तो सबसे पहले तो ये मामला है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ऑर्गन तस्करी, मतलब ऑर्गन ये ट्रैफिकिंग हो रही है, ऐसा तो नहीं कि कहीं जो इंसान के पार्ट्स हैं, इंसान के जो अंग हैं, उनकी तस्करी हो रही है, क्योंकि भाई लिवर बड़ा महंगा बिकता है, किडनी बड़ी महंगी बिकती है, लेकिन इसको डिस्कार्ड कर दिया गया। लेकिन इसको, इस चीज को डिस्कार्ड कर दिया गया क्योंकि बहुत सारे सबूत जो है, मतलब जो, क्योंकि मरने के तुरंत एक घंटे बाद सबसे पहले ट्रांसप्लांट होता है वो, क्योंकि तीन ही चीज तो है, लिवर, हार्ट और किडनी। हालांकि यही तीन गायब थे, मतलब बीच का हिस्सा गायब था ना, तो बहुत ज्यादा लग रहा था कि शायद ऑर्गन ट्रैफिकिंग का मामला हो सकता है, लेकिन इसको डिस्कार्ड किया गया क्योंकि मरने के एक घंटे बाद ही उसको ट्रांसप्लांट करना होता है, उसके बाद उसका कोई मतलब रह नहीं जाता ऐसा। तो करते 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 यहां पे पकड़ा पडनेर को, पडनेर को और इसके नौकर कोहली को 29 दिसंबर 2006 दोनों को अरेस्ट किया, क्योंकि यही बता सकता है, क्योंकि नाला इसके पीछे और बहुत सारी पॉलिथीन्स मिली थी, एक नहीं ढेर सारी पॉलिथीन, 20 से ज्यादा, इतनी सारी पॉलिथीन्स में भाई जिसने भी देखा सबकी रूह कांप गई कि भाई ये क्या हो रहा है, और छोटे छोटे बच्चों की यही दिक्कत है। अब उसके बाद फिर पूछताछ जारी होती है, इन पे पूछताछ हुई, मोनिंदर सिंह को और कोहली को गिरफ्तार किया गया, पुलिस कस्टडी मिली और ये पायल केस के मामले में इससे गिरफ्तार हुई। दो पुलिस वालों को सस्पेंड भी किया गया इकतीस दिसंबर, क्योंकि कई पुलिस पे भी आरोप था कि पडनेर ने बोला था कि भाई देखो यार एफआईआर मत लिखना, ऐसा, क्योंकि मामला पहले भी आया था ना, क्योंकि बहुत ज्यादा कॉन्टैक्ट थे, एफआईआर मत लिखना। अब यहां पे जो गांव वाले थे वो बड़े गुस्से में, बोला कि मार देंगे कुछ भी करके। तो पुलिस बड़ी बहुत ही समझिए कि चुपचाप इनको ले जाती थी। जब भी ये इनकी सुनवाई होती थी ना तो बहुत ही चुपचाप एकदम गुप्त जगह पे पूछताछ, जहां कोई आ ना पाए, क्योंकि अगर ये लोगों के हाथ लग जाते तो लोग वहीं मार देते इसे। अब उसके बाद पडनेर जो है, पडनेर से पूछताछ की और पडनेर टूटा। तो पडनेर ने बोला, बताया कि देखिए हाँ ये बिल्कुल सही बात है कि मैं अय्याश था और मैं लड़कियों को लेके आता था, मैं गलत हरकतें करता था, लेकिन मैंने किसी बच्चे का शोषण नहीं किया, मुझे उनके बारे में कुछ भी नहीं पता, ये लाशें कहां पे, ना ही उनको मारा, क्योंकि अभी तक ये नहीं पता है ना कि यहां पे बच्चों को मारा गया और खाया गया है, अभी तक ये पता ही नहीं है।
तो अब पता कैसे चलेगा? अब चाबी थी सुरेंद्र कोहली के पास, तो चार पुलिस वाले जो है वो सुरेंद्र कोहली से लगातार इन्वेस्टिगेट कर रहे थे और सुरेंद्र कोहली बार बार अपने मालिक पे डाल रहा था कि मालिक ने किया, हमारा इसमें कोई मालिक ने मारा है। लेकिन सुरेंद्र कोहली को दो तीन दिन ऐसे इन्वेस्टिगेट करने के बाद सुरेंद्र कोहली टूटा और जब उसने अपना मुंह खोला तो जो पुलिस वाले थे उन तक ने मना कर दिया, भैया हम इन्वेस्टिगेट नहीं करेंगे, हमसे ना हो पाएगा। पुलिस वाले तक ने मना कर दिया कि वी विल नॉट इन्वेस्टिगेट. दो पुलिस वाले जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे उन्होंने बाहर आके उल्टी कर दी, क्योंकि भाई सामने आपके आदमखोर बैठा है। तब उसने पूरी स्टोरी बताई कि कैसे कैसे वो लेके आता था, उनके हाथ पैर काटता था और बीच वाला हिस्सा खा जाता था कुकर में बना के, बड़ा टेस्टी लगता था। वो बताता था, इसने बहुत सारी चीजें बताई। उसके बाद फिर केस क्लिस्टर क्रिस्टल क्लियर हो गया और फाइनली ये तेरह से ज्यादा मामले थे, सुरेंद्र कोहली के ऊपर सारी की सारी धाराएं लगाई गई और आठ नौ बार इसको फांसी हुई है। हर हर केस में फांसी। एक बार ऐसा भी था कि इसको लगभग फांसी हो ही गई थी, मेरठ में इसको ले जाया जा रहा था और लगभग इसको फांसी हो ही गई थी। कोर्ट ने भी ऑर्डर पास कर दिया था कि आप इसको फांसी हो जाए, लेकिन फिर बहुत सारे एक्टिविस्ट जो है वो अड़ गए कि नहीं नहीं अभी इसको पूरे, अभी इसके और भी केसेस हैं उसमें सुनवाई होनी है और अभी इसको आप कैसे अभी फांसी दे सकते हैं, तो अभी आप इसको फांसी मत दीजिए, अभी इसकी इस केस की और सुनवाई होनी है और हो सकता है अब इसको पूरे अपने बचाने का, क्योंकि गरीब है तो बचाने का इसको मौका नहीं मिला है। तो दो तीन घंटे पहले, फांसी होने के दो तीन घंटे पहले सुप्रीम कोर्ट ने इस फांसी को रोक दिया जमानत पे। ऐसा तो यही चीज है। तो ये मामला जो है वो चलता रहा, एक के बाद एक स्केलेटन जो है वो डिस्कवर होते रहे और उसके बाद फिर गांव वालों ने आइडेंटिफाई किया कि हाँ ये मेरा बेटा है, हाँ ये मेरा बेटा है। बीच का हिस्सा गायब, बाकी सब चीजें मिलती जा रही थी। ऐसा पुलिस ने बताया था कि कम से कम इकतीस चाइल्ड विक्टिम्स हैं, कम से कम इकतीस बच्चों का शव हमने बरामद किया। अब सर सुरेंद्र कोहली से पूछा तो उसको वो नंबर ही भूल गया था कि भाई तीन साल हो गए, अब मेरी तो आदत बन चुकी है, ये आदत बन चुकी थी उसका, उसको कोई फर्क भी नहीं पड़ता था, वो सब फीलिंग सीलिंग सब मर गई थी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिर एक हाई लेवल इंक्वायरी कमेटी बैठाई कि जो पुलिस ने लैप्स किया है, जो इतनी गलतियां की, आखिरकार हुई क्यों। उस समय chief minister of Uttar Pradesh Mulayam Singh Yadav. और उसके बाद फिर काफी कुछ कमेटी ने बताया भी, जो पैनल था वो जो विक्टिम्स थे उनके पेरेंट्स से भी मिला, उनके स्टेटमेंट को भी रिकॉर्ड किया। अब यही है कि सत्रह लोगों को तो मारा ही गया था, जिसमें से दस तो बच्चियां थी, लड़कियां थी। अब ऐसा इसके सुरेंद्र कोहली के ऊपर यह भी आरोप लगा था कि मारने से पहले लड़कियों को सेक्सुअली अब्यूज करता था।
उनके साथ गलत हरकत करता था। और ये सब शुरू कहां से हुआ था? वहीं से, जब एक दिन पडनेर को बोला कि पडनेर को लगा, पडनेर ने पूरा ये बाकायदा कन्फेशन दिया कि पडनेर को लगा कि बड़ी बेचैनी हो रही है तो मुझे मेरी किसी लड़की का इंतजाम करो, तब इसने वहां से सब शुरू हुआ ये मामला। डीएनए सैंपल से, हैदराबाद में लेबोरेटरी है, वहां पे पूरा फॉरेंसिक लेबोरेटरी, वहां पे पूरी जांच हुई, तो डीएनए सैंपल से पता लगाया गया कि एज कितनी थी, डेथ का कॉज क्या था और बाकी डिटेल सब कुछ। पायल जो है वो एकमात्र एडल्ट विक्टिम, मतलब सबसे बड़ी यही थी, बाकी जितने भी विक्टिम्स थे वो दस साल के नीचे ही थे। उसके बाद फिर कॉम्पनसेशन दिया गया, आठ फैमिली से ये बच्चे बिलोंग करते थे, दो लाख का कॉम्पनसेशन मिला। लेकिन बाद में फैमिली ने रिटर्न कर दिया कि हमको कॉम्पनसेशन नहीं चाहिए, हमको इंसाफ चाहिए। तीन जनवरी दो हज़ार सात को उन्होंने चेक से रिटर्न कर दिया, हमको इंसाफ दो। और लोगों में बहुत ज्यादा गुस्सा था। और दो हज़ार सात की जो इंक्वायरी रिपोर्ट आई उसमें उसमें और ज्यादा पुलिस के खिलाफ गुस्सा, क्योंकि पुलिस के ऊपर यह आरोप लगा कि इन्होंने सब पूरे केस की इंटेलिजेंस की, ये रुक सकता था अगर पुलिस उसी समय, जब ये पहला केस आया था, अगर पुलिस उसी समय एक्टिव हो जाती तो मौतें होती ही नहीं, लेकिन ऐसा किया नहीं। ग्रॉस नेग्लिजेंस का ये पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस के ऊपर आरोप लगा, क्योंकि पहली बार नहीं, वो लगता ही रहता है ये चीज। उसके बाद फिर वही एफआईआर लगी और child pornography, organ trade, cannibalism, ये सारे के सारे बहुत ही तथ्यों पे जांच हुई। लेकिन वही जब सुरेंद्र कोहली ने कन्फेस कर दिया तो ये पता चल गया कि भाई ये तो नरभक्षी है। नार्को एनालिसिस हुआ, ब्रेन मैपिंग हुई। इसमें पडनेर को नहीं पता था, पडनेर को जानकारी नहीं थी, Surendra Koli was the main. फिर सीबीआई पे भी मामला गया, सीबीआई ने भी जांच की और सीबीआई ने ही इस केस को खोला, ये चीज है। फिर उसके ऊपर सारे के सारे मामलों में इसको सजा हुई। ये आप देख सकते हैं टाइमलाइन पूरे के पूरे केस की, सबको इस आ, सारे मामलों में सुरेंद्र कोहली को फांसी हुई। दस सितंबर दो हज़ार नौ इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मोनिंदर सिंह पडनेर को बरी कर दिया। एक्चुअली क्या था ना कि डेथ सेंटेंस इसको मिला था, मौत की सजा पडनेर को मिली थी, लेकिन जब इस पे जांच हुई तो पडनेर का इतना ज्यादा रोल नहीं पाया गया, तो इसकी मौत की सजा को बदल दिया और उसके बाद फिर इसको जमानत भी मिली। पडनेर के ऊपर बारह केसेस थे जिसमें पांच पे अभी भी केस चल रहा है, और यही है कि अब इसको दोबारा सजा मिल सकती है अगर ये गिल्टी पाया गया, ये चीज है। चौबीस जुलाई दो हज़ार सत्रह कोहली और पडनेर दोनों ही को ही अभी डेथ सेंटेंस मिला हुआ है। दो हज़ार सत्रह में गाजियाबाद सीबीआई कोर्ट ने दोनों को, कोहली और पडनेर को, दोनों को ही इसमें आरोपी पाया है। तो ये हिसाब किताब था। ये जो केस था इसने हिला के रख दिया और ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, हम एक एक केस की बात करेंगे। बुराड़ी पे रिस्पॉन्स बहुत बढ़िया था। अगर आप कोई पर्टिकुलर केस चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसको लेके आऊंगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से siddhant agnihotri साइनिंग ऑफ।